चलिए तो हमने ट्रांसपोर्टेशन देख लिया था कि ट्रांसपोर्टेशन की डेफिनेशन देख ली थी कि क्या Life process है वो किस तरीके से मतलब आपके एसेंशियल जो भी चीज़ें होती है वो यहाँ से वहाँ जब हमें ट्रांसपोर्ट करानी है बॉडी में या फिर कोई भी पार्ट में तो हमें ट्रांसपोर्टेशन की भी हेल्प चाहिए होती है। तो ट्रांसपोर्टेशन हमने प्लांट्स में देख लिया था किस तरीके से फूड ट्रांसपोर्ट होता है, किस तरीके से आपका वाटर एंड मिनरल ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है। आज हम देखेंगे trasportation in humans, ठीक है, trasportation in humans. देखिए जो आपका trasportation in humans है, आपके सिलेबस में दो तरीके के ट्रांसपोर्टेशन है। एक है आपका सर्कुलेटरी और एक है आपका लिम्फेटिक। जो सर्कुलेटरी है वो आपका ब्लड से रिलेटेड है कि आपका ब्लड का किस तरीके से ट्रांसपोर्ट हो रहा है यहाँ से वहाँ, और जो लिम्फेटिक है वो आपका लिम्फ से रिलेटेड है। तो ये दोनों हम ट्रांसपोर्टेशन करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले ये दो में डिवाइडेड है आपका, एक है सर्कुलेटरी ट्रांसपोर्टेशन और एक है आपका लिम्फेटिक ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है। अब देखिए जो सर्कुलेटरी ट्रांसपोर्टेशन है उसमें आपकी क्या-क्या चीज़ें आती हैं। लिम्फेटिक हम नेक्स्ट क्लास में डील करेंगे, ठीक है। तो आज हम सर्कुलेटरी के बारे में ही बात करेंगे। तो सर्कुलेटरी में बेसिक जो आपकी चीज़ें आती है वो आपकी तीन है। क्या? सबसे पहले ब्लड, ठीक है, खून, उसके बाद ब्लड वेसल्स, ब्लड वेसल्स, और चौथी सबसे मेन जो है आपका heart. तो इनके बारे में हम एक एक करके देखेंगे। हेडिंग डाल लेते हैं, ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम, ठीक है। अब देखिए, तो इसमें हमने सबसे पहला पार्ट पढ़ा क्या, ब्लड। तो ब्लड आपका सिंपल क्या है, ब्लड कुछ नहीं है, एक तरीके का कनेक्टिव टिश्यू है, ठीक है। तो it is a connective tissue which helps in carry essential things, ठीक है। एसेंशियल जो भी आपकी बॉडी को न्यूट्रिएंट्स चाहिए होता है, कुछ भी चीज़ चाहिए होती है एक कॉर्नर से दूसरा कॉर्नर, वो ब्लड फ्लो करके पहुंचा देता है, ठीक है। तो एक तरीके से ये कनेक्टिव टिश्यू है। तो अब देखिए ब्लड के पास क्या-क्या चीज़ें होती है। ब्लड के पास होता है आरबीसी होता है, डब्ल्यूबीसी होता है, आपके प्लेटलेट्स होते हैं, प्लेटलेट्स होते हैं, प्लाज्मा प्रोटीन होता है, प्लाज्मा प्रोटीन, ठीक है, तो ये सब चीज़ें हैं बेसिकली जो आपका आ, वो रखता है ब्लड के पास जो चीज़ें होती हैं। ठीक है, तो इन सब चीज़ों को तो इतना ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। आरबीसी ये होता है, ये रेड ब्लड सेल्स सबसे पहले। अब रेड ब्लड सेल्स आपका असल में इसका जो नाम है वो रेड ब्लड सेल्स नहीं है, रेड ब्लड कॉर्पसल्स है। ठीक है, अगर हम प्रॉपर तरीके से बोले बायोलॉजिकल टर्म में तो ये क्यों होता है? ये इसलिए होता है ताकि कि आपका ब्लड जो है वो रेड कलर का हो पाए। ठीक है, इसकी वजह से रेड कलर आता है आपके ब्लड में। डब्ल्यूबीसी आपके फाइट करते हैं बेसिकली कि किस तरीके से आपको फाइट करते हैं। ये ट्रांसपेरेंट या फिर ब्लूइश कलर के मिल जाते हैं, जनरली ट्रांसपेरेंट होते हैं। ठीक है, तो ये फाइट करते हैं कि आपके जो भी ब्लड है, ब्लड में कोई ऐसी अगर इम्प्योरिटीज़ आ जाती है, कोई एंटीजन आ जा, कोई पैथोजन आ जाता है, ठीक है, कोई वायरस आ जाता है, तो उनसे फाइट करने में हेल्प करते हैं, एंटीबॉडीज़ रिलीज़ करते हैं। फिर प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स आपके जो भी आपका लेट से कहीं कट what पड़ जाता है तो ब्लड क्लॉटिंग के लिए हेल्प करते हैं प्लेटलेट्स। प्लाज्मा प्रोटीन एक तरीके का प्रोटीन है जो कि आपको आ, मतलब ब्लड को चाहिए होता है ताकि कि वो, क्योंकि प्रोटीन आपको पता है building blocks of anything, basically building blocks होते हैं। ठीक है, तो वो ब्लड को भी कुछ ना कुछ ऐसी बिल्डिंग ब्लॉक्स चाहिए ताकि कि वो यहाँ से वहाँ ट्रांसपोर्ट हो जाए, एनर्जी चाहिए होती है। ठीक है, तो वो प्लाज्मा प्रोटीन का काम होता है। तो सबसे पहला हमने पढ़ लिया कि असल में ब्लड होता है। ब्लड के बाद आते हैं ब्लड वेसल्स। ब्लड वेसल्स, अब देखिए ब्लड वेसल्स क्या है। ब्लड वेसल्स वो पाइप्स हैं जिन पे आपका ब्लड फ्लो करता है। तो path where the blood flows, ठीक है, जहाँ पे आपका जो ब्लड होता है वो फ्लो करता है। ब्लड वेसल्स के भी अपने अपने टाइप है। तो जो सबसे पहली आपकी ब्लड वेसल आती है उसका नाम है आर्टरीज। ठीक है, आर्टरीज क्या करती है बेसिकली, आपका ए, आप ऐसे याद रखिए, ए जो होता है, ए मतलब away from heart, away from heart. तो इनका काम होता है आर्टरीज़ का कि भाई ये जितनी भी सारी की सारी जो नसें हैं जो सारा का सारा खून अवे फ्रॉम heart ले जाती हैं, ठीक है, मतलब heart से दूर, तो उसको हम बोलते हैं आर्टरीज। ठीक है, तो these are the blood vessels which helps to flow the blood away from heart, heart से दूर ले जाती है, ठीक है। फिर आपकी दूसरी आती है, वो है आपकी वेन, वेन्स, ठीक है। तो वेन्स जस्ट अपोजिट है आर्टरीज़ का। अच्छा देखिए, कई बार क्या होता है, आपने बचपन में पढ़ा होगा कि असल में आर्टरीज़ आपकी ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है, वेन्स आपकी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है, मतलब गंदा खून वेन्स कैरी करती है, अच्छा खून आर्टरीज़ कैरी करती है। तो अगर आप इस कॉन्सेप्ट से याद रखना चाहते हैं तो ये आगे जाके दिक्कत हो सकता है। तो बेटर यही है कि आप यही याद करें कि असल में ये आपका एक heart है, तो heart से जो ब्लड ले जाती हैं उन आ, उन ब्लड वेसल्स को हम बोलते हैं आर्टरीज़, और जो heart पे ब्लड लाती है उन ब्लड वेसल्स को हम बोलते हैं वेन्स। तो these are the blood vessels which brings the blood towards the heart, ठीक है। heart की तरफ जो लाती हैं उन्हें हम बोलते हैं वेन्स। फिर एक आती है जिनका नाम है कैपिलरीज। सबसे कंपैरेटिवली अगर हम थिकनेस की बात करें तो सबसे मोटी ये होती है। ये आर्टरीज, वेन्स जो होती है आर्टरीज से पतली होती है, कैपिलरीज सबसे पतली होती है, कैपिलरीज, ठीक है। कैपिलरीज क्या करती है, it helps, आप लिख लेना कि these are the blood vessel which helps to, it helps to join arteries and veins. Veins और आर्टरीज को ज्वाइन करने का काम होता है कैपिलरीज का, ठीक है। तो ये आपका ब्लड वेसल भी ख़त्म होता है। तो अब आपका नेक्स्ट और सबसे ज़्यादा मेन चीज़ जिसका क्रूशियल रोल होता है सर्कुलेटरी सिस्टम में, वो है आपका heart, ठीक है। heart बेसिकली क्या करता है, heart कुछ नहीं, नॉर्मल तरीके से अगर हम बात करें तो it pumps the blood, blood को पंप करता है। क्यों? So that it can reaches to every part of the body. हर एक पार्ट, बॉडी के हर एक पार्ट में खून पहुंच सके, पहुंच सके, इसलिए आपका जो heart होता है वो पंपिंग का काम करता है बेसिकली, ठीक है। अब अगर हम heart की बात कर ही रहे हैं तो heart का अगर हम साइज़ देखें तो जो heart का साइज़ होता है just like your fist, fist के साइज़ के जितना होता है, ठीक है। आप अपनी मुट्ठी बंद कर लीजिए तो जितनी आपकी मुट्ठी है उतनी साइज़ का ही आपका heart होता है। heart जो बना होता है, अगर हम उसकी मसल्स की बात करें, ठीक है, तो आ, तो उसकी जो मसल्स होती है वो कार्डियक मसल से बनता है, ठीक है। तभी हम बोलते हैं कि जो heart के डॉक्टर होते हैं उन्हें हम बोलते हैं कार्डियोलॉजिस्ट, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो heart की मसल्स होती है वो कार्डियक मसल होती है, ठीक है। तो it is made up of cardiac muscle, ठीक है। कार्डियक मसल से बना होता है आपका heart. प्लस अगर हम उसकी शेप की बात करें तो रफली आपका रफली ट्रायंगुलर शेप का ही रहता है, ठीक है। ट्रायंगुलर शेप का आपका ये रहता है heart, ठीक है। अब देखिए डाइवर्सिटी में जब आप पढ़ रहे थे अलग अलग तरीके के, जब आप वर्टिब्रेटा में आए थे, वर्टिब्रेटा में तो काफ़ी सारे आपने चीज़ें पढ़ी, ठीक है, पाइसेस पढ़ा, एम्फीबियंस वगैरह ये सब पढ़ा। तो अगर हम फ़िश की बात करते हैं, ठीक है, तो क्योंकि heart जो होता है उसमें भी चैम्बर्स होते हैं, ठीक है। जैसे हमारे ह्यूमन का कॉम्प्लेक्स शरीर है तो उसमें जो मैक्सिमम चैम्बर्स रहते हैं हमारे ह्यूमन बॉडी में वो फोर चैम्बर्ड है, मतलब हम फोर चैम्बर्ड heart वाले, चार दिल वाले इंसान हैं, ठीक है। तो फिशेज़, अगर हम फिशेज़ की बात करें तो इनके पास दो चैम्बर होते हैं, ठीक है। उसके बाद कौन आते थे फिशेज़ के बाद? एम्फीबियंस, ठीक है। तो एम्फीबियंस कौन होते हैं? जो लैंड में भी रहते हैं और साथ ही साथ आपके वाटर में भी रहते हैं, ठीक है। तो एम्फीबियंस के पास आपके तीन दिल होते हैं, फिर तीन दिल मतलब तीन चेम्बर्ड heart होते हैं। फिर आते हैं आपके रेप्टाइल्स, ठीक है। रेप्टाइल्स के कितने रेप्टाइल्स जो रिंग थे जैसे स्नेक्स वगैरह, तो उनके पास बेसिकली थ्री एंड हाफ होते हैं जनरली, मतलब एक उनके पास आधा, ठीक है, थ्री एंड हाफ उनके पास चेम्बर्ड रहता है। अब रेप्टाइल में एक हमने एक्सेप्शन पढ़ा था कि वो था आपका क्रोकोडाइल, ठीक है। क्रोकोडाइल ऐसा है जिसके पास फोर चेम्बर्ड heart है, ठीक है। उसके बाद आपके आते हैं बर्ड्स, एव्स जिसे हम एव्स बोलते थे, तो बर्ड्स के पास भी फोर चेम्बर्ड heart होते हैं। फिर आते हैं हम ह्यूमंस, और ह्यूमंस के पास भी फोर चेम्बर्ड heart रहता है। तो एक बार हम फ्लो देख लेते हैं कि असल में किस तरीके से आपके heart में वो जाता है, मतलब किस तरीके से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आपके heart में जाता है, उसके बाद वो पंप करता है ताकि कि हर एक जगह, मतलब उसका एक तरीके से ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम का एक प्रॉपर प्रोसेस देख लेते हैं, ठीक है। उसके बाद एक बार डायग्राम देख लेंगे क्योंकि आपके कोर्स में जो heart का डायग्राम है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बेटर है कि आप बुक से वो वाला डायग्राम प्रैक्टिस कर लीजिए, नहीं तो मैं बनाऊंगा अभी इसके बाद तो रफली टाइप डायग्राम रहेगा, अगर वो कर सकते हैं तो वो भी कर सकते हैं, कोई वैसी नहीं है, क्योंकि बेसिकली ये पता होना चाहिए कि क्या-क्या चीज़ें वहाँ पे इंक्लूड हो रही है, क्या नहीं हो रही है, ठीक है।
तो अगर हम ह्यूमन सर्कुलेट सर्कुलेटरी सिस्टम की वर्किंग देखते हैं तो सबसे पहले हम लंग्स, आपके लंग्स इसमें इंक्लूडेड होते हैं, ठीक है। और लेट से ये आपका heart है, ठीक है। अब समझिए ये चीज़, जैसे लेट से मैंने ये heart बना रखा है, ठीक है। अब ये heart आपका फोर चैम्बर्ड है, तो जो ऊपर वाले होते हैं उनको हम बोलते हैं आर्ट्रियम, ठीक है, और जो नीचे वाले होते हैं इन्हें हम बोलते हैं वेंट्रिकल्स, ठीक है। तो जो आर्ट्रियम होते हैं वो ऊपर वाला ये जो दो हिस्से हैं ये आर्ट्रियम है, और नीचे वाले जो दो हिस्से ये है आपके वेंट्रिकल्स। अब देखिए यहाँ पे हम लिखते हैं राइट आर्ट्रियम और यहाँ पे लेफ्ट आर्ट्रियम, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमने राइट क्यों लिखा है, जबकि अगर आप देखेंगे तो ये आपका लेफ्ट हैंड, अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो यहाँ पे ये आपका left hand left hand side है, अगर आप अपने हैंड के अकॉर्डिंग देखें, ठीक है। तो असल में क्या होता है, जब लोग कार्डियोलॉजिस्ट बनते हैं, मतलब heart के डॉक्टर जब बनते हैं, तो उन्हें ये पढ़ाया जाता है स्टार्टिंग से ही कि भाई आपको जो पेशेंट के साथ डील करना पड़ता है वो इस तरीके से है कि आपके जस्ट सामने है, ठीक है, मतलब वो just like your mirror image है। तो ऐसा नहीं कि भाई आप लेफ़्ट और राइट में ही कंफ्यूज हो जाओ कि भाई यहाँ पे जैसे यहाँ पे अगर मैं लेफ़्ट लिख दूँ तो यहाँ पे राइट, मतलब कि आप लेफ़्ट और राइट में ही कंफ्यूज हो जाएंगे। तो कार्डियोलॉजिस्ट को ये चीज़ एप्ट होनी चाहिए कि कहाँ पे उसका राइट एट्रियम है, कहाँ पे लेफ़्ट एट्रियम है, कहाँ राइट वेंट्रिकल है, कहाँ लेफ़्ट वेंट्रिकल है, ठीक है। तो ये आपका होता है राइट वेंट्रिकल, ये होता है आपका लेफ़्ट वेंट्रिकल, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए, इसलिए स्टार्टिंग से ही यही पढ़ाया जाता है कि आपका जो heart है वो आपका यहाँ पे आप राइट लिखेंगे, ठीक है, लेफ़्ट नहीं लिखेंगे। इसी चीज़ की आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप डायग्राम बनाने तो ये राइट आर्ट्रियम यहाँ आएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप यहाँ पे लेफ़्ट लिख दें अपने हैंड के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो देखिए अब आपका जो heart है, ये हमने heart लिया है, ठीक है। तो ये सबसे पहले यहाँ से सेपरेटेड रहता है। ये जो एक वॉल होती है ये सेपरेट करती है आपकी, यहाँ पे होता है आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, मतलब कि गंदा ब्लड, और यहाँ पे होता है आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है, और जो कि अच्छा ब्लड होता है। तो ये सेपरेट होता है विद the layer, एक आपकी वॉल टाइप होती है जिसे हम बोलते हैं सेप्टम, ठीक है, सेप्टम से सेपरेटेड होता है। और यहाँ पे आपके लगे रहते हैं वॉल्स, ठीक है, वॉल्स लगे रहते हैं। ये आपका हो गया राइट एट्रियम, ये हो गया आपका राइट वेंट्रिकल, ये हो गया आपका लेफ्ट एट्रियम, ये हो गया लेफ्ट वेंट्रिकल। और यहाँ पे ये समझिए ये आपका हो गया बॉडी पार्ट्स कि आपके, मैं एक बॉडी पार्ट ले रहा हूँ बट बेसिकली ये तो सब जगह ही पहुँचाता है, तो एक्सप्लेनेशन के लिए मैं एक बॉडी पार्ट ले रहा हूँ, पार्ट्स ले लेते हैं, ठीक है। इसे हम कहते हैं वॉल्व, ठीक है, और इसके भी कहते हैं वॉल्व।
ये किस लिए मदद करती है? ये इसलिए हेल्प करती है ताकि कि आपका जो भी ब्लड है वो एक ही डायरेक्शन में फ़्लो करे। जैसे कि अगर यहाँ से आ रहा है तो इसी डायरेक्शन में फ़्लो करे, ऐसा ना हो कि आपका इस डायरेक्शन में चला जाए ऊपर, मतलब अपोजिट डायरेक्शन में नहीं जाना चाहिए। बेसिकली एक ही डायरेक्शन में फ़्लो रहे ब्लड का, तो इसलिए ये वॉल्व आपकी बनाई जाती है। अब देखिए, तो अब हम सर्कुलेशन की बात करते हैं कि किस तरीके से आपका सर्कुलेशन हो रहा है। तो देखिए यहाँ से जब लंग्स है तो लंग्स क्या करता है, मैं जो अच्छा खून है उसको मैं रेड से दिखाऊंगा और जो गंदा खून है वो मैं ब्लू से दिखाऊंगा, ठीक है। अब देखिए जो आपका लंग्स है, लंग्स आपके ऑक्सीजनेटेड ब्लड, यहाँ से एक ब्लड आता है जिसको हम बोलते हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड, और यहाँ से वो एंटर करता है आपके heart में, ठीक है। यहाँ पे एंटर कर दिया, ये वो वाला ब्लड है ओ टू, ठीक है। यहाँ से एंटर करा, अब यहाँ से एंटर करने के बाद क्या हुआ, यहाँ पे जाएगा, ठीक है। यहाँ से यहाँ पे भी ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, अभी यहाँ पे भी ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, और ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड गया आपकी बॉडी में, ठीक है। तो ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड था और ये गया आपकी बॉडी में, ठीक है। अब देखिए अब क्या होता है, बॉडी पार्ट्स में होते हैं सारे के सारे सेल्स, ठीक है। हर एक बॉडी पार्ट में सेल्स होंगे, सेल्स सी ओ टू रिलीज़ करते हैं, तो उसकी वजह से जो आपका ब्लड होता है वो डीऑक्सीजनेटेड हो जाता है, मतलब उसमें आपकी ऑक्सीजन ना हो के, होने के बजाय सी ओ टू हो जाती है। तो आपका बॉडी पार्ट से सी ओ टू निकलता है, सी ओ टी मतलब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड निकलता है, और कहाँ जाता है, वो जाता है सीधा आपका राइट एट्रियम में, ठीक है। राइट एट्रियम में क्यों जा रहा है, राइट वेंट्रिकल में क्यों नहीं जा रहा, इसलिए नहीं जा रहा है क्योंकि अगर हम यहाँ भेज देंगे तो यहाँ से तो ऊपर जा ही नहीं सकता, यहाँ से तो नीचे ही जाना पड़ेगा, तो इसीलिए हमने राइट एट्रियम में भेजा है ताकि कि यहाँ से फिर ब्लड नीचे आ सके। तो यहाँ से फिर नीचे आता है राइट वेंट्रिकल में, और राइट वेंट्रिकल से निकल के सीधा जाता है लंग्स के पास, ठीक है। लंग्स के पास जाता है वो सी ओ टू डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है, और ये भी है आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो सीधा जाता है आपके लंग्स के पास, ठीक है। फिर लंग्स उसको ऑक्सीजनेटेड वाला ब्लड बनाता है और फिर वापस ये प्रोसेस चलती रहती है। तो आपने सबसे पहले यहाँ पे हर एक ये जो चीज़ जा रही है यहाँ पे ये ब्लड वेसल्स के थ्रू ही ब्लड फ्लो कर रहा होगा, तो इन ब्लड वेसल्स का एक पर्टिकुलर नाम है, ठीक है। जैसे कि जो सबसे पहले आपका अगर हम इसकी बात करें, ये देखिए, तो यहाँ पे ये ब्लड वेसल है जो heart के तरफ मतलब heart में ला रही है, तो ये ऑब्वियसली सी बात है कि ये क्या होगी, ये आपकी वेन होगी। अब वेन, इस वेन का एक पर्टिकुलर नाम है जिसका नाम है pulmonary vein, pulmonary vein. Basically हम इसे पल्मोनरी वेन क्यों बोल रहे हैं, इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि जो भी चीज़ लंग्स से रिलेटेड होती है ना, जैसे कि अगर हम बात करें लंग्स के डॉक्टर की, तो जो लंग्स का डॉक्टर होता है उसे हम बोलते हैं पल्मोनोलॉजिस्ट, ठीक है।
तो इसीलिए जो भी चीज़ लंग से रिलेटेड है वो पल्मोनरी से रिलेटेड रहेगी। तो इसीलिए यहाँ से सबसे पहले हमने ये पहचाना कि ये क्या हो रहा है, ये आपके heart में ला रही है, ठीक है। तो ये आपकी क्या होगी, ये आपकी वेन होगी, ठीक है। अब ये वेन तो है बट कौन सी वेन होगी, अब लंग से ला रही है तो इसलिए पल्मोनरी। देखिए अब ये यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे आपकी अवे फ्रॉम heart जा रहा है। तो अवे फ्रॉम heart कौन सी ब्लड वेसल्स जाती है, आपकी आर्टरीज। तो हमने ये तो पहचान ली है आर्टरीज है, ठीक है, बट इनका नाम है, ये बेसिकली आपकी मेन आर्टरीज है, मेन आर्टरी है, जिसको हम क्या किस नाम से जानते हैं, अरोटा, ठीक है, इस नाम से हम जानते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा मोटी रहती है, ठीक है। वहीं देखिए, अब देखिए ये ब्लड, ये जो वेसल है ब्लड वेसल, ये क्या कर रही है, ये heart में ले जा रही है। तो ये हमने पहचान लिया, जब heart में कोई भी चीज़ जा रही है तो उसे हम वेन बोलेंगे। तो ये आपकी मेन वेन होती है, मेन वेन, जिसका प्रॉपर नाम है वेना कावा, ठीक है, हम इसे वेना कावा के नाम से जानते हैं। ये आपके सीधा राइट एट्रियम में ले जाती है, यहाँ से ब्लड नीचे गया वेंट्रिकल्स। अब देखिए अवे फ्रॉम heart, तो ये आर्टरी होगी, ठीक है, अवे फ्रॉम heart जा रहा है तो आर्टरी होगी और लंग्स में जा रहा है, तो अब लंग्स से रिलेटेड है तो इसीलिए पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी आर्टरी, ठीक है, आया समझ। तो अब देखिए यहाँ पे आपने एक चीज़ नोटिस करी होगी कि असल में यहाँ पे आपका एक बार ब्लड जाता है, ठीक है, वही ब्लड यहाँ से फिर वापस आपके दूसरी तरफ जाता है, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं double circulation, ठीक है। इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, double circulation, कि जब आपका सेम ब्लड, अब देखिए यहाँ से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आया, ठीक है, और यहाँ से आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आया, बट है तो ब्लड सेम ना, बस ऑक्सीजन और का, कार्बन डाइऑक्साइड का फ़र्क है, ब्लड तो सेम है। तो सेम ब्लड आपका एक बार लेफ्ट साइड फ्लो करा और एक बार राइट साइड फ्लो करा, तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं आ, आपका double circulation. तो double circulation लिख लेते हैं कि क्या होता है। The circulation of the same blood twice in our heart is termed as double circulation, ठीक है, double circulation हम इसे बोलते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ आती है कि कभी-कभी double circulation ना डायरेक्ट एक्सप्लेन करने के लिए आ जाता है पाँच मार्क्स में। तो आप किस तरीके से, सबसे पहले तो आप ये एक्सप्लेन करेंगे कि भाई पूरी तरीके से लंग से यहाँ जाता है। आप पूरा अगर ये भी एक्सप्लेन करते हैं तो भी चलेगा कि भाई यहाँ पे आप पहले ये दिखा देंगे कि ट्वाइस आपका फ्लो करता है और हाउ, तो हाउ में आप इस तरीके से डायग्राम बना के एक्सप्लेन कर सकते हैं कि एक बार यहाँ पे आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड आया और वही ब्लड डीऑक्सीजनेटेड होके दूसरी तरफ दोबारा फ्लो करा उसी heart में, ठीक है। तो ये अब हो गया आपका double circulation. प्लस इसमें आप और क्या बता सकते हैं, इसमें ये बता सकते हैं कि डबल सर्कुलेशन इंक्लूड क्या क्या करता है। तो it includes it includes इनके दो पार्ट होते हैं डबल सर्कुलेशन में। एक क्या है आपका, एक देखिए, एक है आपका जो लंग से रिलेटेड है, एक हो रहा है आपका लंग से ऑक्सीजनेटेड और एक यहाँ आ गया डीऑक्सीजनेटेड। एक पार्ट ये हो गया लंग्स वाला और एक हो गया बॉडी वाला पार्ट, ठीक है। तो जो लंग्स वाला पार्ट होता है वो होता है पल्मोनरी सर्कुलेशन, पल्मोनरी सर्कुलेशन, ठीक है। इसे आप एक्सप्लेन कर सकते हैं कि आपका लंग्स से सबसे पहले ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है और वो सीधा लेफ्ट एट्रियम में जाता है, ठीक है। और फिर उसके बाद आप ये एक्सप्लेन कर सकते हैं कि वहाँ से फिर राइट वेंट्रिकल से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड वापस लंग्स पे चला जाता है, फिर वो ऑक्सीजनेटेड होके वापस लेफ्ट एट्रियम में जाता है, ठीक है। तो ये आप एक्सप्लेन कर सकते हैं पल्मोनरी सर्कुलेशन में। और दूसरा पार्ट इसका होता है सिस्टमेटिक, सिस्टमेटिक सर्कुलेशन, जो आपका बॉडी पार्ट से रिलेटेड है, ठीक है। ये दो चीज़ें वो कंटेन करता है, तो इनको भी आप अगर एक्सप्लेन करना चाहें तो कर सकते हैं, ठीक है। अब ये आपका एक होमवर्क रहेगा कि भाई उस तरीके से ही जो फ्लो चार्ट की फॉर्मेट में आपको ये बनाना है कि क्या प्रोसेस है, किस तरीके से आपका ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम वर्क कर रहा है। वर्किंग मैंने पिक्टोरियल यहाँ पे बना के दिखा दी है इन वर्ड्स, अब आपको लिखना है। अब बात आती है heart के डायग्राम की, ठीक है। तो heart का डायग्राम कॉम्प्लेक्स तो रहता है, ठीक है, कॉम्प्लेक्स तो बुक में भी कॉम्प्लेक्स है और असल में भी कॉम्प्लेक्स रहता है, ठीक है। तो उसको बनाए किस तरीके से, तो सबसे पहले यही है कि आप नॉर्मल तरीके से ये आपका heart हो जाता है, ठीक है, इससे आपने इस फॉर्मेट में बना दिया। अब यहाँ पे आपको बनानी है सबसे पहले कार्डियक मसल्स, ठीक है। तो कार्डियक मसल्स के लिए क्या करिए, यहाँ पे ये वॉल बनाइए, ये आई आपकी कार्डियक मसल, और यहाँ पे छोड़ दीजिए इसे, यहाँ से ये वॉल जाएगा, ये आ गया, ठीक है। ये आपकी बन जाएगी सेप्टम, आगे जाके ये बन गई आपकी सेप्टम, ठीक है ना। तो ये आपकी हो गई कार्डियक मसल। सबसे पहले हमने क्या बनाया बेसिकली heart में, आपकी कार्डियक मसल्स, ठीक है, और ये आपकी सेप्टम हो गई, ठीक है। अब देखिए अब आपको बनाना है सबसे पहले कि भाई आपका यहाँ से यहाँ से जो वेन जाती है, जो बेसिकली आपका ये वाली, ये वाली राइट एट्रियम वाली, क्योंकि ये आपका क्या है, यहाँ पे आपका राइट एट्रियम होगा, यहाँ पे आपका लेफ्ट एट्रियम होगा, यहाँ पे राइट वेंट्रिकल होगा, यहाँ पे लेफ्ट वेंट्रिकल होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको एक वॉल्व बनानी पड़ेगी जो आपके यहाँ पे ब्लड ला रही है, तो ये वाली कौन सी होगी, वेना कावा, मेन वेन जो होती है, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से बना देंगे हम ऐसे, और ये यहाँ पे ला रही है, ठीक है, ये आपकी हो गई वेना कावा, ठीक है। अब देखिए, अब राइट आर्ट्रियम और राइट वेंट्रिकल को सेपरेट करने के लिए हमें क्या लगता है, हमें वॉल्व लगता है एक, ठीक है। तो ये आपका एक वॉल्व हो गया और यहाँ पे एक दूसरा वॉल्व हो गया, ठीक है, ये वॉल्व हो गया। अब यहाँ से जब राइट एट्रियम में जाएगा तो राइट वेंट्रिकल से आप देख पा रहे होंगे, राइट वेंट्रिकल से लंग्स की तरफ जाना है, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं पल्मोनरी आर्टरी। तो लंग्स की तरफ जो राइट वेंट्रिकल से जो वेन जा रही है, जो आर्टरी जा रही है, हमें उसको किस तरीके से बनाएं, इस तरीके से। यहाँ से वो बेसिकली इस तरीके से जाएगी, ये आपका बनी, और यहाँ पे ये, ये आपकी इधर की तरफ, ये आपकी आ गई, और यहाँ पे भी आपकी वॉल्व लगी रहती है, ठीक है, यहाँ पे भी आपकी वॉल्व लगी रहती है ताकि कि एकदम आपका ब्लड सर्कुलेट ना हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे वॉल्व है और यहाँ पे राइट वेंट्रिकल है। राइट वेंट्रिकल के लिए ये कौन सी आपकी बन गई, ये है आपकी पल्मोनरी आर्टरी, ठीक है, पल्मोनरी आर्टरी बना दी। ये आपका है सेप्टम, ठीक है, सेप्टम हो गया, और ये आपकी कार्डियक मसल्स, ठीक है, ये आपकी कार्डियक मसल्स हो गई। अब देखिए आपने पल्मोनरी आर्टरी बना दी। अब बारी आती है कि असल में आपका जो यहाँ से अब लेफ़्ट वेंट्रिकल की बारी आती है, तो लेफ़्ट आर्ट्रियम, लेफ़्ट आर्ट्रियम में सबसे पहले ब्लड आता है, कहाँ से, पल्मोनरी वेन से, ठीक है, तो वो हमें बनाना पड़ेगा। तो सबसे पहले ये हमने बना दिया कि लेफ़्ट आर्ट्रियम में ब्लड आएगा किसके थ्रू, पल्मोनरी वेन के थ्रू, ठीक है, पल्मोनरी वेन के थ्रू आ गया। अब देखिए यहाँ पे भी सेपरेशन चाहिए, ठीक है ना, तो यहाँ पे भी सेपरेशन होगा, ये ये वॉल्व बना दिया आपने, ठीक है, और यहाँ पे सेपरेशन है। अब लेफ़्ट वेंट्रिकल से जो ब्लड जा रही है, मेन आर्टरी जो है अरोटा, ठीक है, वो जो ब्लड लेके जा रही है उसको भी हमने बनाना पड़ेगा, तो उसको यहाँ से इस तरीके से बनाएंगे, ये जाएगा इधर, ये ये गया, ठीक है, ये गया इधर, तो ये आपकी हो गई रोटा, ठीक है, मेन जो आपकी आर्टरी है। तो इस तरीके से अगर आप बनाना चाहें तो इस तरीके से भी बना सकते हैं, ठीक है। ये थोड़ा अटपटा सा है बट फिर भी चल जाएगा, ठीक है। तो ये आपकी वॉल्व है और यहाँ पे भी आपकी वॉल्व लगी होती है ताकि कि एकदम अगर प्रेशर आए तो एकदम प्रेशर से वो ऐसा नहीं कि आपका ब्लड जाता ही जा रहा है, एक पर्टिकुलर टाइम पे ही जाना है, ठीक है। तो ये आपका इस तरीके से heart का डायग्राम बन सकता है, ठीक है। इसको प्रैक्टिस कर लीजिए या फिर अपनी बुक वाला प्रैक्टिस कर सकते हैं आप, ठीक है। बेसिकली आपको फंडा पता होना चाहिए कि किस तरीके से कौन सी वेन कहाँ से क्या जा रही है, ठीक है। वो चीज़ अगर आपको पता है तो उसके बेसिस पे आप डायग्राम भी बना लेंगे, कोई ऐसी दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में हम डील करेंगे आपका लिम्फेटिक सिस्टम के साथ। तो आज की वीडियो के लिए, अच्छा रुकिए रुकिए रुकिए, आपको होमवर्क देना तो रह ही गया। तो होमवर्क आपके लिए होगा कि सबसे पहले तो फ्लो चार्ट में ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम कंप्लीट करेंगे आप, सर्कुलेटरी सिस्टम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम के बाद आप एक चीज़ तो ये है आपकी होमवर्क, दूसरा होमवर्क आप question number one and question number two page number 110, ये जो आपको इंटेक्स्ट क्वेश्चन दे रखे हैं ये आपने करने हैं। इसमें एक क्वेश्चन है कि why is it necessary to separate the oxygenated blood and the deoxygenated blood. कह रहा है कि भाई देखिए आपको पता है यहाँ पे आपका पूरा का पूरा ऑक्सीजनेटेड ब्लड है और यहाँ पे आपका पूरा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, तो ऐसा क्यों है कि आपको वो सेपरेट करना चाहिए? तो असल में वो सेपरेट इसलिए होना चाहिए, विद द सेप्टम हमने सेपरेट करा हुआ है ब्लड में, क्योंकि क्या होता है आपकी बॉडी है, ठीक है, आपकी बॉडी को कभी ना कभी एनर्जी तो चाहिए, ठीक है, कोई भी अगर आप टास्क कर रहे हैं तो एनर्जी चाहिए। अब एनर्जी चाहिए, एनर्जी के लिए आपको ऑक्सीजन चाहिए, तो ऑक्सीजन जब आपके पास होगी तभी आपको एनर्जी मिलेगी। तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन कहाँ से मिलेगी? ऑक्सीजनेटेड ब्लड से। तो इसीलिए हम बोलते हैं कि अगर, अगर, अगर आपका डीऑक्सीजनेटेड और ऑक्सीजनेटेड ब्लड मिक्स हो गया तो बॉडी के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा कि वहाँ से दोनों मिक्स ब्लड में से वो ऑक्सीजन निकाल पाए। तो बेटर यही रहता है कि डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड अलग रहे, जिससे कि आपकी सारी एनर्जी जो भी आपको चाहिए ओ टू ओ टू आपको मिलता रहे, और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड अलग रहे जो कि ऑक्सीजनेटेड में लेटर ऑन कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये था। और आपको डबल सर्कुलेशन वाला एक क्वेश्चन है बैक एक्सरसाइज में, क्वेश्चन नंबर 11, ठीक है, बैक एक्सरसाइज का है, इसको आपको करना है, ठीक है। double circulation को बेसिकली आपको डिफाइन करना है कि किस तरीके से आप double circulation, और ये समझिए कि double circulation वाला फाइव मार्क्स का है, तो फाइव मार्क्स के अकॉर्डिंग आप एक्सप्लेन करिएगा, ठीक है। तो ये आपके लिए होमवर्क हो गया। तो चलिए आज की वीडियो के लिए बस इतना ही।